वर्सात नी सीजन एठले घरमा गरम, भजिया, दालवडा, मेथी ना गुटा आने बटाका वडानी सीजन तो आ बदानी साथ्या जो स्वादमा वधारो करेवी चटपटी चटनी ना होई तो अनो स्वाद फोडो फीको पड़ी जाए छे तो आजे आपड़े रजबूटनी भजिया नी खुबज फेमस बे अलग-अलग चटनी बनावी सु। आ चटनी बनावी ने तमे किवरीते लांबा समय माटे स्टोर करी शको ए पण आजना वीडियो मा जोई सु। तो वर्सात सरू ठता पाला तमारे आवण्ने ब्रकार नी चटनी बनावी आने तमारा घरे राखवी जुए जेती जारे पन तमें घर्मा गरम भज्या ताल वड़ा के बटाका वड़ा बनावो तो एनी साथे तमें साव करी शको रेसीपी शरू करता पाला जो रेसीपी पसंद आवे तो वेडियो ने लाइक आने शायर करी मारी चेनल कीचिन राख ने जरूसी सब्स्क्राइब करो सवथी पहला आपणे खट्टी मीठी चटनी बनावी शू तो एना माटे अत्यारे में एक कप खजूर लीदी शे अने वन्थर कप जितली में आमली लीदी शे खजूर अने आमली माथी एना जे बीज वह आपणे घाडी अत्यारी जे में कॉंटिटी बनावी शे एमा थी लगबग अढ़ी कप जटली चटनी बनी ने दयार धाई चे हववे आपणे एक नांस्टिक लेशू अने एनी अंदर आ खजूर अने आमली एड करी शू अने पाणी उमेरवानों चे लगबग बैक अप जितलू गेसनी फ्लेम ने आपड़े स्लो टू मिडियम राखवानी चे अने आमली अने खजूर ज्यां सुथी एकदम नरब ना धाय त्यां सुथी आपड़े एने कुप करी लईसू तमारे जो प्रेशर कुप करमा एने बाफू होई तो बाफी शकोचो पन जो तमे आ चटनी बना प्रेशर कुप करवाना पाणी थोडू घरम थाए लेकी उकले पछी आपड़े गेसनी फ्लेम ने एकदम स्लो करी देशू अवे एलिउपर आपड़े एक धाकन ढाकी देए जेती चल्दी तिये कुप खेई जाए लगबग पांथी छो मिनिट थाई एकल आपड़े एकव वधारे नती नाकी ने खजूर मा पण मिठा शोई छे एकले गौल नी कॉंटिटी आपड़े बहु वधारे नई लवी पड़े अत्यारे में एक कप गौल लिदो छे जैने आ रीते में जिनो करी लिदो छे गलने पड़ आपड़े अनी एंदर एड करी देशू आर इती जैने तमें आमली आने खजूर ने कुक कर सो तो लगबग 10-12 मिनिट जितलो समय लागे छे आने चटनी आपड़ी जडबती बनीने तैयार थे जाई छे फरी थी आपने ढाकर लगाडी देशू अने भेवा देशू बीजी लगबग 35 मिनिट थाई गई शे अत्यारे आपणी खजूर अने आमली एकदम सरस नरम थाई गया चे आने आपणी जे गौल एड करे तो एपण आनी अंदर सरस रिते मेल्ट थाई गऊ चे आ रिते तमे जहरे ने चेक करशो तो इजीली तमारा स्वैचूला थिये अवर रिते प्रैस थे जसे तो आ स्टेज उपर हवे आपणे गैस बंद करी देशू अत्यारे तमने आनी अंदर जे पाणी देखाये छे थुडी जवार माए ठरी जसे आने अटला पाये नी जुरूर पण आपणने पडशे जहरे आपणे चटनी ग्राइन करी शू आठंडू थाई मिश्णतिया असुदी आपणे जे तिखी चटनी जे ए बनाविये तो इन्या माटे अत्यारे में एक कप सेकेला सिंग्दा आ लिदा छे काचा शिंग्दा आणा पण लई सकाइपन शेकेला सिंग्दा आनोश्वाद वधारे सार वावे चे एन्यानी शेल डाइफ पन वधारे सारी होई छे सवती पढ़ा आपणे शिंग्दा आने आ रीते अलग ज घ्राइन करी लेवाना छे ओने एंदद आपने एकडम जिना ग्रायन करवाना अचे इटले किम्धकी हैं और दो तकिले समय कर सक्किना तो प्रवले क्रेंड आ निज दो जर्बाई शतुी आपने प्राज मिक्सर घरन्डरोड तियारे में 1 कप मर्चा लिदा चे आ तिखा वाला मर्चा चे नेने आर इद्धि एक्डम झिना जिना करिलेवाना चे मिठु मेरवानू छे स्वाद प्रमाने अध्यारे मैं ये अनी अंदर 2 टीजपून मिठु नाक्यू चे एक टीस्पुन आपड़ा एनी अंदर हिंग एड करवानी छे, मिठु तमारे आमा थोडु वधरे नाखवानू, एक टीस्पुन आपड़े हलदर नाखी सु, आ चेटनी ने आपड़े थिक कंसिस्टनसी मा राखवाना छे, पर पछिने जरे डायलूट करिये, त्यारे आपड़े नाखवाना का, और आ चेटनी नी शैल लाइफ खुब लांबो समय सुधी सारी रहे छे, एक लेके वधी जाये छे, तो तमारे एनी अंदर मिठु आने लिम्बु थुडु चड़िया दू नाखवानू छे, हवे आपड़े एने ग्रैंड करी लेवानी, ग्रैं आपड़े आपड़े आईस्ट्र लावे छे, हवे तमा एने फ्रीजर मा राकी, और त्रोंथी चार महीना सुधी स्टोर करी शको छो, ए बिल्कुल खराब नथी तती, एने जारे पन तमने जरूर हो, एक यारे तमे आ चेटनी ना एक बै के त्रोंड तमने जरूर याथ हो एक क्यूब काड़ी, औने पाणी नाकी, औने अने उप्योग मा लाई शको छो, धाकन लवाली अपड़ी जे आईस्ट्रे आउटी होई छे मार्केट मा मले छे, एनो उप्योग करवानो, अजेर आपड़ू खजुरामलीनु मिश्रण ठंडु थेईगे उचे, तो एने मे एक मिक्सेज हरमा काड़ी लिदी छे, हवा एनी दर आपणे एक टीबलस्पून आखा धाना आड़ करवाना छे, एक टीस्पून आपणे एनी अंदर तल आड़ करीशू, औने बै मोट्टी चम्ची में एनी अंदर काश्मीरी लालमर्चु लिदू छे, आचे अटनी बना काश्मीरी लालमर्चा नो प्योग करवानों, जेती कलर एक टम सरसावे, औने ती खाश मटे आपणे बैन यंग लिल्ला मर्चा आड़ करीशू, औने ग्णहनों टुकडो आधनों आड़ करवानों छे, जने आपणे आरी ते जिनो करीण आड़ करीशू, हवे एनी अंदर जरूर जिटलू पाणी नाखी एने ग्राइन करवानों होई छे, तो पहले आपणे एमने मज ग्राइन करीशू, जरूर लागे तोष पाणी आड़ करीशू, औने मीठू आड़ करदेशू, स्वात प्रमाणे। तो पाणी नाखवादी, तमें आरी तनी जे नाईन नाणी डब्योग आवती होई छे, काच लिएमने पन तमेने श्टोर करीशू, पंजहरे पन तमें चटनी भापरवा माँटे काड़ो, तो जो आइस क्यूब माँ अवि रीते शेट करेली होई, तो मैं त्रोण इविरी भी ते बरफनी ट्रेना क्यों काड़ी आने तमें अने उप्योग मा लेई शको छो एने पने आपने ढ़ाकनला गाड़ी दिबंद करी देशू और फ्रीजर मा मुखी देशू आ चैटनी फ्रीजर मा त्रोंथी चार मैना सारी रहें जाने तमें अने बहर काड़ तुम्हें आ प्रेजर मां मुखेली छे तो अत्यारे हजू एटली एसाइक नथी खई पण अत्यारे तमने खाली जस्ट डायलूट करें बताऊ छो कि आ चैटनी ने तमारे उप्योग मां लेवी होय तो किय रीथली शकाए तो आ रीथे तमारे जिटली जरूर होई एटला क्यूब लेवा अने एनी अंदर आपणे पाणी एड करवानुने बाकी नी चटनी ने फ्रीजर मां मुखी देवानी। हवे जरूर पूर्थू पाणी एड करी आपणे एने डायलूट करी लेशू। पाणी नी कोई क्वांटिटी नथी हती तमने जटली थिकनेस वाली चटनी जुईती है प्रमाणे तमारे पाणी एड करवान। वत्यारे में लगवग 3-4 चमची जटलू पाणी एनी अंदर एड करी छे। अने जो जरूर लागे तो हजू बिजू पाणी आपणे एड करी छे। भजिया गोटा के दावड़नी साथे आ कंसिस्टनसी नी चटनी बराबर सैट थे जती होई चे बन तमने जो हजू डायलूट कर्मू होईले पाणी नाक्मू होई तो नाखी शको छो। हवे आपणे जे खटी मीठी चटनी बनावी छे ए तमने अत्केरे बताड़ू तो यह जू में फ्रीजर मां नकी मूखी रूम टेंप्रेचर उपर अच्छे तो एनी अंदर पन आपणे लगभग त्रोंथी चार चमची जटलू पाणी आड करी शू आ चटनी ने पन आप अच्मेरी लाल मर्चु जो आपरू जेधी कलर चटनी ने एकदम सरसाव से आ चटनी ने आपणे आइस्ट्रे नी अंदर सैट करी अने स्टोर करिये छे तो एना ती एक फाइद वही थाई छे के जरूर जेटला ज आपने एक त्यूप काडी आने पाणी मां डायलूट करी चटनी त्यार करी शेके जो एक साथे आपने मुट्डा डब्बा मां चटनी स्टोर करी होई तो दर वखाते आपने ए डब्बाने भाहर खाडवो पड़े अने एना कारण एनुप जे टेंप्रेचर छे प्लस माइनस थाई आने चटनी नी शाइल लाइफ उची थे जाए तो बटाका वड़ा दालवडा भजिया आने मेथीना गोटा नी आ सीजन मात तमे आ चटनी नी रेसीपी एक वार चोकर सी ट्राय करों रेसीपी तमने केवी लागी कमांड करी ने मने जरूखी जणावों आवी नवी नवी रेसीपी जोवा मांटे जो तमे हजुशदी मार चैनल किचन क्राफ्ट ने सब्सक्राइब ना करी होई तो सब्सक्राइब फड़ी दो तो फ़री थी मली आवी जएक नवी ने मेथीदा रेसीपी नी साथ है